29 जुलाई को गौरी घाट से आरंब होकर कैलाश धाम तक निकाली जाने वाली कावड यात्र के मद्दे नजर की जा रही तैयारियों का जायजा लेने कलेक्टर दीपक सकसेना और स्पी आदित्य प्रताप सिंग पुलिस एवं प्रशासनेक अधिकारियों के साथ गौरी घाट पहुँचे जहां उन्होंने घाट पर पहुँचकर निरिक्षन किया और अधिकारियों एवं समीती सदस्यों से चर्चा की वही कलेक्टर स्पी शाष्की आयर्वेदी कॉलिज मैदान पहुचे जहां उन्होंने 15 अगस समहारों के लिहास से मैदान का रिरिक्षन किया और मुख्य समहारों के आयूजन की संभावना इतलाशी फिलहाल 15 अगस्त के मुखे समहारों के लिए इस्थान का चैन निश्चित नहीं हुआ है इस्थान चैन को लेकर स्पी कलेक्टर के द्वारा कुछ अन्य जगों का भी निरिक्षन किया गया है जिसके बाद इस्थान फाइनल किया जाएगा हुआ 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 है